हम इस समय डोडा में हैं और डोडा की पावन धरती पर 40 साल बाद किसी प्रधानमंत्री ने कदम रखा है। हमारे साथ डोडा से बीजेपी के उम्मीदवार गजय सिंह राणा जी हैं। सर, आप समाज सेवा में रहे हैं, धर्म से जुड़े कामकाज करते रहे हैं, ये पॉलिटिक्स में एंट्री कैसे हुई?
ये सब प्रभु की इच्छा है, जो भी रहता है उसके बगैर तो पत्ता भी नहीं हिल सकता है। प्रभु की मर्जी थी तो आज हम पॉलिटिक्स में आए हैं, लेकिन हम अपेक्षा करते हैं कि जिस उम्मीद के साथ मेरी पार्टी ने मेरे ऊपर विश्वास जताया है, जो विश्वास मेरे ऊपर जताया है उस विश्वास को पूर्ण करने के लिए मैं अपना तन मन और जीवन तक लगा दूंगा। ये अपना प्रयत्न मेरा रहेगा।
प्रायोरिटीज क्या रहेगी गजय जी आपकी?
मेरी प्रायोरिटी रहेगी जो आपसी भाईचारा है। सबसे पहले हमारे डोडा में आज डेवलपमेंट के काम की बात कर रहे हैं लोग, लेकिन नब्बे के दशक से लेकर और दो हज़ार चौदह तक ऐसा वातावरण था कि डर का वातावरण यहाँ पे बना हुआ था। डेवलपमेंट की कोई बात नहीं कर सकता था क्योंकि डेवलपमेंट के बारे में सोच ही नहीं थी। उस समय जान बचाने की फिक्र लोग किया करते थे, लेकिन चौदह से चौबीस का जो कार्यकाल रहा उस कार्यकाल में लोगों को लगा कि नहीं, अब जान की सुरक्षा नरेंद्र मोदी ने हमें ले ली है, अब हम डेवलपमेंट की बात करें। तो अब हमारा मिशन रहेगा कि आपसी भाईचारे के साथ साथ डेवलपमेंट के इशू जो हैं उनको उठाया जाए।
गजय जी, आप आपसी भाईचारे की बात करते हैं तो ऑब्वियसली हिंदू मुस्लिम की बात कर रहे हैं, लेकिन बीजेपी हमेशा विपक्ष के टारगेट पे रही है कि आप हिंदू और मुस्लिम बांटते हैं और आप यहाँ जोड़ने की बात कर रहे हैं।
देखिए, ये इलेक्शन के दौर में बातें ऐसी रहती रह, चलती रहती हैं और इलेक्शन ख़त्म होने के बाद ख़त्म हो जाती हैं। लोग ये जान चुके हैं कि जो पॉलिटिकल पार्टियां अभी तक हमें बता रही थी, हमारी भाजपा ने जो आज तक कहा है वो करके दिखाया है। तो हम करने में विश्वास रखते हैं, कहने में नहीं।
तो आप मानते हैं कि विपक्ष ऐसे ही चुनावी उसके तहत आप पर ऐसा निशाना साधते हैं?
बिल्कुल, ये तो विपक्ष का काम है कि एक दूसरे के ऊपर लांछन लगाना, लेकिन वोटर बहुत समझदार है, बहुत अक्लमंद है, वो जानता है। इसीलिए तीसरी बार प्रधानमंत्री जी की, नरेंद्र मोदी जी की सरकार तीसरी बार भारत में बनी है और दस साल के बाद जो चुनाव यहाँ जम्मू कश्मीर में हो रहे हैं तो जम्मू कश्मीर में भाजपा की सरकार बनने वाली
गजय जी, मैं आपके आसपास लोग देख रहा हूँ, एक तरफ मुस्लिम भाई हैं, एक तरफ हिंदू भाई हैं और बीच में आप हैं, तो क्या ये समीकरण आपके इलेक्शन वाले दिन भी काम आएंगे?
ये बिल्कुल काम आएंगे, ये कोई नई बात नहीं। हमारे डोडा का जो रवायती भाईचारा है, आपसे हिंदू और मुसलमान नहीं, सिख ईसाई सब यहाँ एक हैं। इलेक्शन के दौर में कुछ पॉलिटिकल पार्टियां इसको पॉलिटिसाइज करती हैं, लेकिन हमें ये देखना चाहिए कि इलेक्शन के बाद क्या रहता है। हमें जो पहले यहाँ चौरासी पचासी से लेकर और नब्बे के दशक तक जैसे हिंदू के घर में कोई शादी होती तो मुस्लिम खाना बनाते थे, मुस्लिम के घर में शादी होती तो हिंदू खाना बनाते थे, वो रिवाज जो कंटिन्यू हम उसको कर रहे हैं। और अभी आज की डेट में बड़े वो लोगों ने देखा जो बीच का गैप हुआ, वो गैप खत्म हो चुका है, और उस गैप को हम भूल चुके हैं और वही जो पुराने रिवाज थे उनको आगे करते हुए और डेवलपमेंट के बारे में काम कर रहे हैं हर एक मिलकर।
हिंदू मुस्लिम भाईचारे और पुरानी रिवायतें जो हैं उसको बढ़ावा देने देने का काम करेंगे, ये कह रहे हैं गजय सिंह राणा जी, जो बीजेपी के डोडा से उम्मीदवार हैं। कैमरा पर्सन पवन चौधरी के साथ अजय बाशलो, ABP NEWS, डोडा।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.